हेलो स्टूडेंट्स, ऑनलाइन स्टडी में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ तीन। पाठ का नाम है म्याऊं म्याऊं। पाठ शुरू करने से पहले पाठ का सारांश समझते हैं। म्याऊं म्याऊं शीर्षक कविता के कवि धर्मपाल शास्त्री जी हैं। इस कविता में कवि ने एक छोटी बच्ची के मन में एक चूहिया के प्रति उपजे डर का वर्णन किया है। एक चूहिया ने एक सोई हुई बच्ची की नाक की नोक पर चूंटी काट ली। लड़की बिलख बिलख कर रोने लगी। वह अपने सामने चूहिया को देखकर कांपने लगी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या करे। तभी उसको एक तरकीब सूझी। वह चूहिया को डराने के लिए बिल्ली की आवाज में म्याऊं म्याऊं करने लगी। तो चलिए शुरू करते हैं पाठ तीन। पाठ का नाम है म्याऊं म्याऊं। सोई सोई एक रात में, एक रात में सोई सोई, रोई एका एक बिलख कर, एका एक बिलख कर रोई। रोती क्यों ना मुझे नाक पर, मुझे नाक की एक नोक पर, काट गई थी चूहिया चूंटी, चूहिया काट गई चूंटी भर। तो प्यारे बच्चों, प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी पाठ्य पुस्तक रिमझिम भाग दो में संकलित कविता म्याऊं म्याऊं से ली गई हैं। इस कविता के कवि धर्मपाल शास्त्री जी हैं और इन पंक्तियों का अर्थ है, रात में सोए सोए अचानक छोटी लड़की बिलख बिलख कर, बिलख बिलख कर मतलब जोर जोर से रोने लगी, क्योंकि उसकी नाक की नोक पर एक चूहिया ने चूंटी काट ली थी। चूंटी का अर्थ होता है चिकोटी। सचमुच बहुत डरी चूहिया से, चूहिया से सच बहुत डरी मैं, खड़ी देख कर चूहिया को मैं लगी कांपने घड़ी घड़ी में।
सूझा तभी बहाना मुझको, मुझको सूझा एक बहाना। जरा डराना चूहिया को भी, चूहिया को भी जरा डराना। कैसे भला डराऊं उसको, कैसे उसको भला डराऊं। धीरे से मैं बोली म्याऊं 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 म्याऊं। लड़की कह रही है कि वह चूहिया से बहुत डर गई थी और उसे समझ भी नहीं आ रहा था कि वह क्या करे। तभी उसे चूहिया को डराने की एक तरकीब सूझी। चूहिया को डराने के लिए वह लड़की क्या करने लगी? म्याऊं म्याऊं कहने लगी। तो बच्चों, कविता पुनः दोहराएं और याद करें। धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।